हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E twenty two S Android mobile phone में आप जो है alarm sound setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये alarm sound setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। और आपको नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको जो है साउंड का ये ऑप्शन मिलेगा, साउंड पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको जो है ये ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट alarm sound का, ठीक है। इसे आपको सिलेक्ट करना है। तो ये डिफ़ॉल्ट alarm sound का पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपका जो है पहले से नोन के सर्कल पे आपका टिक मार्क लगा हुआ होगा, ठीक है। इसे आपको नीचे की साइड में काफ़ी सारी alarm sound दे रखी है, इनमें से आपको कोई भी एक सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद आपको ओके कर देना है। इस पेज में आपको नीचे की साइड ओके का बटन दिया हुआ होता है, ओके ज़रूर करना है आपको, ठीक है। तो आपकी alarm sound, ये जो alarm sound setting है ये आपकी इनेबल हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। और ये alarm sound setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आप अपने mobile phone पे कोई भी अलार्म सेट करेंगे और वो अलार्म जो है अपने समय पे जब ऑन होगा तो आपका अलार्म जो है ये वाली साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। जो भी साउंड आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, वो साउंड क्रिएट करेगा आपका अलार्म जब वो अपने समय पे ऑन होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Motorola E twenty two S Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस alarm sound setting को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में, ठीक है। आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, सर्च सेटिंग पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है डिफ़ॉल्ट alarm sound, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा टाइप करना है इस तरीके से। तो आपको नीचे की साइड में डिफ़ॉल्ट alarm sound का ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। जब ये ऑप्शन शो हो जाएगा तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है कि आपका mobile phone आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया है alarm sound setting को शॉर्टकट तरीके से ढूँढने का।